आज हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन डिज़ाइन के नेक्स्ट पार्ट को पढ़ेंगे, जिसमें संविधान की प्रस्तावना यानी प्रियम्बल के बारे में बात की गई है। तो देखेंगे, भारत के संविधान की जो प्रस्तावना है वो 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा पेश किया गया या इस उनके द्वारा पेश किए गए प्रस्ताव पर आधारित है। लेकिन याद रखिएगा, इसे 22 जनवरी 1947 को अपनाया गया। जो प्रियम्बल है इसे 13 दिसंबर 1946 को पेश किया गया, 22 जनवरी 1947 को इसे अपनाया गया, लेकिन इसे संविधान में 26 नवंबर को ही एक्सेप्ट किया जाएगा। तो आगे देखेंगे, the preamble to the constitution of India is based on the objective resolution introduced by Jawaharlal Nehru in the Constituent Assembly on December 13, 1946. This revolution, इसको दो बार हो गया, इसको हटा दें। This resolution was adopted on 22 जनवरी 1947। आपको याद रखना है कि भारत के संविधान की प्रस्तावना 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत की गई। इस प्रस्तावना की बात करें तो इस प्रस्तावना को भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है और साथ ही इस प्रस्तावना को भारतीय संविधान की कुंजी कहा जाता है। इसलिए क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें संविधान के बारे में सब कुछ संक्षेप में मौजूद है। यानी किसी भी संविधान में जो प्रियम्बल होता है उसमें उसकी खास विशेषताएं शामिल होती हैं कि हमारा संविधान कैसा होगा। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 13 दिसंबर 1946 को प्रियम्बल इसलिए लागू किया था, एक दिया था कि जो हमारी कमेटी है, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है, वो इन विशेषताओं को ध्यान में रखते हुए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को तैयार करें। और इसे अपनाया कब गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एक्सेप्ट किया गया था। जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है उसके कैंडिडेट इसे उस दिन एक्सेप्ट करेंगे। तो द प्रियम्बल यहाँ पर डबल है, the preamble can also be called is soul of constitution in India because everything about the constitution is very briefly present in its. We must keep in mind that is what adopted on November 26, 1949. यह है हमारा प्रियम्बल, या कहें कि हमारे संविधान की जो प्रस्तावना है, ये प्रस्तावना है, इसको देखेंगे। हमारा भार इसको समझने का एक तरीका भी है, अलग-अलग स्टेप याद करेंगे तो आसानी से याद रहेगा। भारत का संविधान है, उसकी उद्देशिका है हम भारत के लोग, भारत को एक, ये पांच पॉइंट्स हैं, इनके बारे में जानना है। प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए।
तथा उसके समस्त नागरिकों को क्या क्या मिलना चाहिए? न्याय, स्वतंत्रता, समता। तो न्याय किस चीज़ की? सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता। तो हम भारत के लोग क्या कर रहे हैं? भारत को पहले तो इन पांच तत्वों को शामिल कर रहे हैं, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए नागरिकों को क्या मिलेगा? न्याय मिलेगा, स्वतंत्रता मिलेगी, समता मिलेगी, सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक न्याय मिलेगा, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म की उपासना आदि की स्वतंत्रता मिलेगी, प्रतिष्ठा और अवसर की समता मिलेगी। इनको प्राप्त करने के लिए, यानी ये चीज़ें लोगों को प्राप्त हों तो क्या होगा? हम सब व्यक्ति की गरिमा और हम सब व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता व अखंडता को सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी संविधान सभा में आज तिथि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को मिति मार्ग शीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आप आत्मार्पित करते हैं। यानी we the people of India having solemnly resolve to constitute India in sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizen, all its citizen क्या क्या सिक्योर होगा? जस्टिस, लिबर्टी, इक्वलिटी, ठीक है ना, justice, liberty and equality. Justice में क्या क्या? Social, economic and political. Liberty में of throughout expression, belief, faith, worship, और जो समता है वो किसकी? स्टेटस एंड अपॉर्चुनिटीज़ की, सभी को अपने स्टेटस और अपॉर्चुनिटीज़ की इक्वलिटी मिलेगी। And to promote among all them, and to promote among all them fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nations in our Constituent Assembly these 26 days of num days of November 1949 to hereby Adopt, enact and give to ourselves these constitutions. तो अब इसमें हम देखिए किस किस चीज़ के बारे में जानेंगे। तो अलग-अलग शब्दों के जानेंगे। सॉवरेन क्या है, सोशलिस्ट क्या है, सेकुलर क्या है, डेमोक्रेटिक क्या है, रिपब्लिक क्या है। इनके साथ-साथ हम लोग जानेंगे कि ये फ्रेटर्निटी क्या होती है, यानी बंधुता क्या होती है। तो इन शब्दों को आगे हम डिफाइन करेंगे, फिर इसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो पहले लाइन पे तो ये देखना है, हम भारत के लोग, जो हमारा प्रेम्बल था उसकी फर्स्ट लाइन थी we the people of India. तो इसका मतलब क्या है? तो we the people of India या हम भारत के लोग का मतलब है कि भारत के संविधान का निर्माण और अधिनियमन भारत के द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के माध्यम से हुआ है। इसमें किसी बाहरी राजा या किसी बाहरी आदमी का कोई योगदान नहीं है। यानी India the constitution and enactment of the constitution of India has been done by the people of India throughout their representative and not by any king or arts outsider. यानी किसी भी किंग या आउटसाइडर का इसमें कोई हस्तक्षेप नहीं है। सेकंड देखते हैं, हमने बताया था डोमिनेट्स यानी कि प्रभुसत्ता के बारे में जानेंगे। तो प्रभुसत्ता संपन्न, <clears throat> प्रभुसत्ता की बात करें तो क्या है कि प्रभुसत्ता संपन्न लोगों को, प्रभुसत्ता मतलब वही डिग्निटी, प्रभुत्ता संपन्न <clears throat> लोगों को अपने से जुड़े मामले में फैसले लेने का सर्वोच्च अधिकार है। अर्थात कोई भी बाहरी शक्ति भारत के सरकार को आदेश नहीं दे सकती, यही प्रभुसत्ता है। यानी dominate people have the highest rights to take decision in every matter related to them. No external power can order the government of India. यानी कोई भी एक्सटर्नल पावर गवर्नमेंट इंडिया को ऑर्डर नहीं कर सकती है। नेक्स्ट है सोशलिस्ट यानी समाजवादी। समाजवादी क्या है? समा, इनका कहना है सामाजिक सम, समाज में संपदा सामूहिक रूप से पैदा होती है। कोई भी प्रकार की संपदा है, संसाधन है, वो सामूहिक रूप से पैदा होते हैं, इसलिए समाज में उनका बंटवारा समानता के आधार पर होना चाहिए। सरकार को जमीन, उद्योग धंधों की हकदारी से जुड़े कानून इस तरह बनाना चाहिए कि समाज में सामाजिक आर्थिक असमानताएं कम हों, सामाजिक आर्थिक असमानता घटे। इसीलिए सरकार द्वारा जो टैक्सेस व्यवस्थाएं होती हैं इनकम टैक्स की, तो उसमें रेट जो है कुछ लोगों को फ्री रखते हैं, फिर ten percent, twenty percent, thirty percent लगाते हैं। ये इसी के उद्देश्य से लगाया जाता है। तो सोशलिस्ट यानी wealth is created collectivity in the society and in should be divided in the society with equality.
The government elected law related to the related to the entitlement entitlement of land and industries in such a way the social economic disparities are reduced. यानी किसी भी प्रकार की सोशल इकोनॉमिक डिस्पारिटीज नहीं आनी चाहिए, उसको रिड्यूस करने के लिए प्रयास करना चाहिए, कम करने के लिए प्रयास करना चाहिए। अगला है पंथ निरपेक्ष या सेकुलर। तो पंथ निरपेक्ष का मतलब होता है कि किसी भी धर्म को मानने की स्वतंत्रता। तो भारतीय नागरिकों को किसी भी धर्म को मानने की पूरी स्वतंत्रता होगी। भारत का कोई भी आधिकारिक धर्म नहीं है। सरकार सभी धार्मिक मान्यताओं और आचरणों को समान सम्मान देती है। किसी भी धर्म को हो, सरकार की तरफ से सबको समान अधिकार है या समान महत्व है और लोगों को अपने धर्म को मानने की पूर्ण स्वतंत्रता है, वो अपने धर्म को अपनी इच्छा अनुसार मान सकते हैं। सेकुलर है क्या? Citizen have complete freedom of follow any religions but no religions is officially. The government given equal respect to all religious belief and respect. अब आगे है लोकतंत्रात्मक या डेमोक्रेसी। पीछे चैप्टर में आप पढ़े, हमने बताया था डेमोक्रेसी, डेमोस एंड क्रेटिया, मतलब समझ गए होंगे, मतलब कि जनता का शासन। तो इस डेमोक्रेसी की बात करें तो क्या है, सरकार का एक ऐसा स्वरूप जिसमें लोगों को समान राजनैतिक अधिकार प्राप्त होते हैं और अपने शासन का चुनाव करते हैं और जवाबदेह बनाते हैं। अपने शासन का चुनाव करते हैं, उन्हें जवाबदेह बनाते हैं और सरकार संविधान के नियमों के अनुसार चलती है, यानी कुछ बुनियादी नियमों के अनुसार चलती है, वो डेमोक्रेसी होती है। वहाँ भी बताया गया था लोगों का शासन होना चाहिए, लोगों को सरकार चुनने का अधिकार होना चाहिए, सरकार जवाबदेह होनी चाहिए और सरकार कुछ कानून नियमों के द्वारा चलनी चाहिए। ये आपको वहाँ डेमोक्रेसी चैप्टर में भी बताया गया है। तो democracy a form of government in which people enjoy equal political rights, people choose their rule and make in accountable. This government follow certain basic rule. Next देखते हैं रिपब्लिक यानी गणतंत्र है। रिपब्लिक क्या होता है? रिपब्लिक का मतलब समझना है कि ऐसा देश जिसका जो प्रमुख है वो जनता द्वारा एक निश्चित समय के लिए चुना होना चाहिए। गणराज्य शासन प्रमुख लोगों द्वारा, यानी उस शासन का जो प्रमुख है वो लोगों द्वारा एक निश्चित समय के लिए चुना होना चाहिए, किसी न किसी वंश या राज खानदान का नहीं होना चाहिए। जैसा भारत गणराज्य है, क्योंकि यहाँ का जो प्रेसिडेंट है, राष्ट्रपति है, वो जनता द्वारा एक निश्चित समय के लिए, यानी पाँच वर्ष के लिए इनडायरेक्टली इलेक्ट किया जाता है, चुना जाता है। जबकि ब्रिटेन की बात करें तो ब्रिटेन में राजा होता है, वो गणराज्य नहीं है। तो republic, the head of the republic's rule must be elected by the people for a certain time, not of any prison of any of any lineage or royal family, यानी कोई लाइनेज या रॉयल फैमिली का लोग उसमें नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है न्याय, जस्टिस। तो न्याय का मतलब है कि सभी ना-, नागरिकों को जाति, धर्म, लिंग मतलब स्त्री पुरुष के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता, यानी justice citizen can not be discriminate against on the basic of their caste, religious and genders, यानी किसी भी प्रकार से भेदभाव नहीं किया जा सकता। अब अगला है फ्रीडम यानी स्वतंत्रता। स्वतंत्रता क्या है? वैसे स्वतंत्रता को कहें तो विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता ही सबसे बड़ी स्वतंत्रता है। तो नागरिक कैसे सोचें, किस तरह अपने विचारों के अभिव्यक्त करें और अपने विचार को किस तरह अमल करें, इस पर कोई अनुचित पाबंदी नहीं है। मतलब वही है कि इस कॉन्स्टिट्यूशन में भारत के प्रत्येक नागरिक को विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता प्राप्त होगी। There is no unreasonable rejection on there is no unreasonable restriction on how citizen thinks, how to express their ideas and how to execute their ideas. यानी कि लोगों को अपने विचार को अपने अनुसार सोचने और अमल करने की छूट होगी, उस पर पाबंदी नहीं होगी। अगला है जिसे कहते हैं समता या पैरिटी। पैरिटी होती क्या है कि इसके तहत कहा गया कानून के समक्ष सभी लोग समान हैं, यानी पहले से जो चली आ रही असमानताएं हैं, ऊंच नीच, जाति पाति, भेदभाव, यहाँ पर ये सभी असमानताओं को समाप्त कर दिया गया है। सरकार हर नागरिक को समान अवसर उपलब्ध कराने की व्यवस्था करेगा। यानी पैरिटी क्या है? All people, all people are equal before the law, they already the already existing social inequalities will have to be eradicated. The government should make arrangement to provide equal opportunities to very citizen. ठीक है ना? तो मतलब आप समझ गए होंगे इसका मतलब क्या है कि सभी को इक्वल अपॉर्चुनिटीज प्रदान की जाएंगी। और इसमें अगर देखें तो इसका मतलब ये था कि इक्वल अपॉर्चुनिटीज का मतलब है सबको समान अवसर उपलब्ध कराए जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं बंधुता, यानी बंधुता की बात करें तो फ्रेटर्निटी क्या होती है। जब हम ऐसा आचरण करें, हम सभी ऐसा आचरण करें कि हम एक परिवार के सदस्य हों, कोई भी नागरिक किसी दूसरे नागरिक से कमतर ना माने। वहाँ पर आपको बताया गया था कि एकता, है ना, राष्ट्र की एकता को स्थापित करने के लिए हम बंधुता यानी फ्रेटर्निटी लाना चाहते हैं। तो वही है कि जब हम लोग एक परिवार के सदस्य के रूप में रहेंगे तो हमें कोई भेदभाव नहीं होगा और राष्ट्र की एकता उससे सुदृढ़ होगी, बंधुत्व के भाव को अपनाने से ऐसा होगा। तो let us all behave as if we are members on a family, no citizen should consider another citizen as inferior to himself. Next देखेंगे, अब आगे है, सभी शब्दों को बता दिया। नेक्स्ट है संविधान संशोधन प्रक्रिया यानी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट क्या होता है या कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किसे कहते हैं। तो सीधी सी बात है, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का मतलब है संविधान का संशोधन, भारत के संविधान में परिवर्तन करने की प्रक्रिया या किसी भी संविधान में परिवर्तन करने की प्रक्रिया ही कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट या संविधान संशोधन कहलाता है। भारत की बात करें तो भारत में अगर देखें तो कॉन्स्टिट्यूशन करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ संसद को प्राप्त है, यानी भारत में भारत द्वारा संविधान में परिवर्तन संसद द्वारा किया जाता है। इस प्रक्रिया का विवरण संविधान के भाग 22 और आर्टिकल 368 में दिया गया है, यानी 368 के तहत यह व्यवस्था की गई है। Constitution amendment procedure. Amendment of the Constitution is the process of changing the Constitution of India. Such change and change are done by the Parliament of India. The procedure is the described in article, इसको चेंज करिए, आर्टिकल होगा 368, article 368 and part 20 of the constitution, यानी भाग 20 और अनुच्छेद 368 के तहत इसकी व्यवस्था की गई है। अब आगे देखें कि संशोधन कितने प्रकार का होता है या कैसे होता है। तो संशोधन का प्रस्ताव जो बिल है वो सबसे पहले संसद में प्रस्तुत होता है और उसमें तीन प्रकार के संशोधन होते हैं। पहला साधारण संशोधन, दूसरा विशेष संशोधन, तीसरा विशेष संशोधन। साधारण संशोधन क्या है? इसमें उपस्थित सांसदों को दो तिहाई बहुमत और मतदान प्राप्त होना चाहिए, यानी जब हम बिल प्रस्तुत करें तो उस बिल पर दो तिहाई जितने सदस्य उस दिन उपस्थित हैं पार्लियामेंट में, संसद में, उसके दो तिहाई सदस्यों के द्वारा इसे परमिशन दे दी जानी चाहिए या इस बिल को स्वीकृत कर देना चाहिए। विशिष्ट में क्या है कि सभी सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से पारित होना चाहिए, यानी यहाँ पर जो उपस्थित शब्द लगा है यहाँ इसकी कोई कंडीशन नहीं है, चाहे उपस्थित हो चाहे अनुपस्थित हो, संसद के टोटल जितने सदस्य हैं उन सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से विधेयक को पारित होना चाहिए, तो विशिष्ट संशोधन कहलाता है। और विशेष संशोधन का एक प्रकार और है कि कुछ ऐसे कानून होते हैं जो दे मतलब कि पूरे देश के साथ साथ राज्यों पर इफेक्ट डालते हैं, तो उन कॉन्स्टिट्यूशनों के लिए, उन सम, उन कानूनों के लिए क्या होता है कि सामान्य बहुमत के साथ साथ आधे से अधिक राज्यों की विधायिकाओं द्वारा भी अनुमोदन चाहिए। यानी सामान्य बहुमत होना चाहिए, दो तिहाई बहुमत भी होना चाहिए और साथ में आधे से अधिक राज्यों की जो लेजिस्लेचर है, विधायिका है, उसको भी इस कॉन्स्टिट्यूशन को पारित करना चाहिए या संविधान को पारित करना चाहिए। तो the amendment proposal beginning in parliament where the bill is the introduct, there are three process of constitution, simple, specific, specific. तो सिंपल वही है, it should have a two third majority of the PM present and voting, यानी यहाँ भी आ गया प्रेजेंट शब्द। सेकंड में आइए specific amendment, a simple majority of the member, total member should be obtain, यानी जितने भी टोटल मेंबर हैं पार्लियामेंट्स में उनके द्वारा, यानी वो प्रेजेंट एब्सेंट से कोई मतलब नहीं है। थर्ड है स्पेसिफिक अमेंडमेंट, यानी including a general majority must be approved by the last half, least half of the state legislature, यानी जितने भी स्टेट लेजिस्लेचर हैं उनमें लिस्ट मतलब कम से कम आधे से अधिक राज्यों के द्वारा उसे स्वीकृत किया जाना चाहिए। तो इस प्रकार से ये चैप्टर आपका समाप्त हो गया है। इसकी एक्सरसाइज जो है अगली वीडियो में हम करा देंगे। हम ज़्यादातर जितने चैप्टर आपको कराए गए हैं उन सब की एक्सरसाइज हम ऑनलाइन कराएंगे। ठीक है, इसके साथ ही चैप्टर द एंड.